आज की इस वीडियो में इन सभी शब्दों का प्रयोग सीखेंगे जो अंग्रेजी बोलने में काफी उपयोगी हैं। इन सभी शब्दों का एक एक करके यूज इस प्रकार से किया जाता है। Someone मीन्स होता है कोई और इसे प्रयोग किया जाता है पर्सन के साथ। अब सेंटेंस बनाने में जैसे जैसे वर्ड आएंगे, कोई के जगह पर किसी भी आ सकता है। सेंटेंस बनेगा, सेंटेंस में ये काम करेगा एक सब्जेक्ट के रूप में और एक ऑब्जेक्ट के रूप में। जैसे तुम किसी का इंतजार कर रहे हो, you are waiting for someone, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। कोई रोहित से मिलने आ रहा है, someone is coming to meet Rohit, यहाँ पर someone है, इसका मतलब है कोई। यहाँ पर someone है, इसका मतलब है किसी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सेंटेंस में अलग-अलग जगह पर मीनिंग थोड़ा चेंज हो रहा है हिंदी का, लेकिन वर्ड अलग हो रहा है, मीनिंग तो एक ही है। Someone मीन्स कोई। मैं किसी के पास जा रहा हूँ, I am going to someone, यहाँ पर ऑब्जेक्ट है। कोई दरवाजे पर खड़ा है, someone is standing at the door, कोई दरवाजे पर खड़ा है। यहाँ पर someone सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है, सेंटेंस में अलग-अलग तरीके से यूज किया जाता है। अब समझना है कि someone का यूज हम करते हैं फॉर्मल रूप से। फॉर्मल रूप से वो होता है जिससे आप इज्जत के साथ बात करते हैं, अपने से बड़ों लोगों के साथ, अपने से अपने बॉस के साथ, ऐसे अपने टीचर के साथ, अलग-अलग लोगों के साथ आप फॉर्मल रूप से जहां जहां पे भी बात करते हैं वहां पर someone का यूज करेंगे। Somebody, somebody का भी मतलब होता है कोई, और इससे भी प्रयोग किया जाता है पर्सन के साथ, मतलब किसी व्यक्ति के साथ, और इससे यूज किया जाता है इनफॉर्मल वे से। इनफॉर्मल का मतलब हो जाएगा कि आप अपने दोस्तों के साथ, आप अपने परिवार के साथ, आप अपने रिलेशंस के साथ आप यूज इसे कर सकते हैं। Somebody is used as a subject and object. ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों रूप से काम करेगा। उसने किसी को गाली दिया, he abused somebody, यहाँ पर somebody ऑब्जेक्ट है। किसी ने अमन को बुलाया है, somebody has called Aman. Somebody यहाँ पर हो जाएगा सब्जेक्ट, इसका मतलब हो जाएगा किसी ने। कोई किताब पढ़ रहा था, somebody was reading a book, somebody was reading a book, कोई किताब पढ़ रहा था। किसी ने यह काम पूरा कर दिया है, somebody has completed this work, somebody has completed this work, किसी ने यह काम पूरा कर दिया है। Something, something का मतलब होता है कुछ, और इसे प्रयोग किया जाता है किसी भी वस्तु के लिए, मतलब थिंग के लिए।
आकाश कुछ खाना चाहता है, Akash wants to eat something, और ये something एक नाउन है, ऐसा आप समझ सकते हैं कि ये नाउन की तरह काम कर रहा है। और ये प्रयोग किसके स्थान पर हो रहा है? ये नाउन के स्थान पर हो रहा है या पर वस्तु की बातें हो रही हैं, तो वस्तु भी तो नाउन होता है। अब ईट हम क्या खा सकते हैं, तो कोई कह सकता है मैं बर्गर खाऊंगा, कोई कह सकता है मैं पिज्जा खाऊंगा, या पर पिज्जा के स्थान पर यूज किया जा रहा है। और जब नाउन के स्थान पर यूज करें तो वो होता है प्रोनाउन। प्रिया पढ़कर कुछ बनेगी, Priya will become something after studying. यह पर देखिए something, ये भी नाउन के स्थान पर यूज किया गया है। वो कुछ खरीदना चाहता है, he wants to buy something. यहाँ पर वस्तु के लिए ये सभी वर्ड यूज किए जा रहे हैं। मैं कुछ सोच रहा हूँ, I am thinking something, I am thinking something, मैं कुछ सोच रहा हूँ। कुछ जब भी यूज करते हैं इसे आप यूज कर सकते हैं सेंटेंस में, पॉजिटिव सेंटेंस में, मतलब जहां जहां भी आप सकारात्मक वाक्य बनाते हैं कुछ के लिए something का यूज कर सकते हैं। यूज ऑफ Somewhere, इसका मतलब है कहीं। जैसे हम सेंटेंस बनाते हैं रमेश कहीं सो रहा है, ये कहीं जो है ये कहीं बताता है प्लेस का, मतलब कहीं स्थान की बातें ये करता है। Ramesh is sleeping somewhere, Ramesh कहीं सो रहा है। वे लोग कहीं खेल रहे हैं, they are playing Somewhere. और ये Somewhere का यूज हम करते हैं सेंटेंस में, पॉजिटिव सेंटेंस में, जहां भी हम पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हैं वहां पर यूज करेंगे। वो कहीं जा रहा है, he is going Somewhere. तुम कहीं से बात कर रहे हो, you are talking somewhere, you are talking to somewhere, तुम कहीं से बात कर रहे हो, या फिर you are talking from somewhere, ऐसे भी हम यहाँ पर बोल सकते हैं। टू के स्थान पर फ्रॉम यूज कर लेंगे, you are talking from somewhere, तुम कहीं से बात कर रहे हो। Somewhere मीन्स कहीं हो जाएगा और इसे प्रयोग करते हैं प्लेस के लिए। No one, no one का मतलब है कोई नहीं, और ये वर्ड है नेगेटिव और सेंटेंस में यूज किया जाएगा सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के रूप में। जब जैसे कि किसी ने काम पूरा नहीं किया, no one completed work, no one sentence में सब्जेक्ट है। किसी कोई नहीं काम कर रहा है, no one is working, no one is working, कोई काम नहीं कर रहा है। कोई अंग्रेजी नहीं बोलता है, no one speaks English, no one speaks English, कोई अंग्रेजी नहीं बोलता है। और ये नो वन वर्ड जो है ये सिंगुलर होता है, सिंगुलर प्रोनाउन है, इस वजह से आपको समझना है।
वहाँ कोई नहीं आया, No one went there, वहाँ कोई नहीं गया, No one went there. यहाँ पर नो वन सेंटेंस में यूज किया जा रहा है एज अ सब्जेक्ट और ये सिंगुलर प्रोनाउन है। Nobody, Nobody का मतलब हो जाएगा कोई नहीं, और ये भी यूज किया जाएगा सेंटेंस में सब्जेक्ट के रूप में, ऑब्जेक्ट के रूप में ऐसे प्रयोग किया जाएगा। कोई नहीं खेल रहा है, Nobody is playing, और इसे यूज करेंगे हम इनफॉर्मल वे से। आज किसी ने नहीं नहाया है, Nobody has taken a bath today, Nobody has taken a bath today, आज किसी ने नहीं नहाया है। कोई परीक्षा पास नहीं किया, Nobody passed the exams, Nobody passed the exams, कोई भी या कोई परीक्षा पास नहीं किया। कोई यहाँ मूवी नहीं देखता है, Nobody watches movie here, Nobody watches movie here, यहाँ कोई मूवी नहीं देखता है। Nothing, Nothing का मतलब होगा कुछ नहीं, और ये नेगेटिव वर्ड है, जैसे कुछ भी मेरा नहीं है, Nothing is mine, Nothing is mine, कुछ भी मेरा नहीं है। मैंने कुछ नहीं देखा, I saw nothing, I saw nothing, मैंने कुछ नहीं देखा। यहाँ कुछ नहीं है, There is nothing here, There is nothing here, यहाँ कुछ नहीं है। कुछ असंभव नहीं है, There nothing is impossible, Nothing is impossible, कुछ असंभव नहीं है। Anyone, इसका भी मतलब होता है कोई। अब इसे प्रयोग किया जाता है नेगेटिव या इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, जैसे कि एनी से बने प्रोनाउन होते हैं anyone, Anybody, Anything का प्रयोग नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में होता है। जैसे क्या तुम यहाँ किसी को जानते हो, Do you know anyone here, यहाँ पर anyone मतलब हो गया किसी को। क्या कोई आज आने वाला है, इज Anybody या sorry is anyone to come today, is anyone to come today, क्या कोई आज आने वाला है। दरवाजे पर कोई नहीं है, Anyone is not at the door, Anyone is not at the door, दरवाजे पर कोई नहीं है। सेंटेंस यहाँ पर नेगेटिव है, सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, दोनों सेंटेंस में प्रयोग किया जा रहा है anyone. कोई उससे बात नहीं करता है, Anyone doesn't talk to him, Anyone doesn't talk to him, कोई उससे बात नहीं करता है।
Anybody और इसका भी मतलब है कोई। अब एनी से बने प्रोनाउन ऐसे होते हैं जैसे कि क्या कोई उसे पीट रहा है, तो सेंटेंस बनेगा इज Anybody बीटिंग हिम, यहाँ पर ऐसे सेंटेंस बनेगा। कोई घर नहीं जा रहा है, anybody is not going to house. यहाँ कोई हिंदी नहीं बोलेगा, anybody will not speak Hindi here. यहाँ पर देखिए सेंटेंस आपका नेगेटिव है, सेंटेंस इंट्रोगेटिव है, वहां पर प्रयोग किया जा रहा है Anybody. किसी ने अभी तक काम नहीं किया है, anybody has not worked yet. Yet मतलब हो जाएगा अभी तक नहीं किया है, तो not worked, Anybody मतलब किसी ने। Anything, Anything का मतलब है कुछ, जैसे कि एनी से बने प्रोनाउन होते हैं anyone, anybody, anything, और इसका प्रयोग करते हैं नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में। आकाश वहां कुछ नहीं खाएगा, Akash will not eat anything there. वो कुछ नहीं खरीदना चाहती है, she doesn't want to buy anything. ये सेंटेंस नेगेटिव है, वहां पर प्रयोग किया जा रहा है। मुझे कुछ नहीं खरीदना है, I have not to buy anything. I have not to buy anything, मुझे कुछ नहीं खरीदना है। हम लोग कुछ नहीं खेलेंगे, we will not play anything. We will not play anything, हम लोग कुछ नहीं खेलेंगे। तो ऐसे ही सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं। Anywhere इसका मतलब है कहीं, और इसे भी प्रयोग करेंगे सेंटेंस में नेगेटिव या इंट्रोगेटिव में। क्या तुम कहीं जा रहे हो, are you going anywhere, are you going anywhere, क्या तुम कहीं जा रहे हो। क्या रमेश कहीं नौकरी कर रहा है, is Ramesh doing a job anywhere. मैं कहीं नहीं दौड़ रहा था, I was not running anywhere. I was not running anywhere, मैं कहीं नहीं दौड़ रहा था। क्या प्रिया कहीं सो रही है, इज प्रिया स्लीपिंग Anywhere. तो आप ऐसे ही सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं। जब भी सेंटेंस आए इंट्रोगेटिव, जब भी सेंटेंस आए नेगेटिव, वहां पर यूज करेंगे। Everyone, Everyone का मतलब होता है सब कोई, सबकोई मतलब हर कोई, जैसे कि सबकोई मुझे जानता है, everyone नोज मी। सबकोई रो रहा है, everyone is weeping. सबकोई अंग्रेजी बोलना चाहता है, everyone wants to speak english. वो सबको हंसाता है, ही मेक्स Everybody लाफ। यहाँ पर Everybody लिखा हुआ है, यहाँ पर हम Everyone का यूज करेंगे क्योंकि Everyone का प्रयोग किया जाता है फॉर्मल रूप से और Everybody का यूज किया जाता है इनफॉर्मल रूप से।
Everything इसका मतलब है सब कुछ। जैसे मैं सब कुछ जानता हूँ, I know everything. तुम सब कुछ कर सकते हो, you can do everything. You can do everything, तुम सब कुछ कर सकते हो। वे लोग सब कुछ पढ़ लिया है, they have read everything. They have read everything, वे लोग सब कुछ पढ़ लिया है। हम लोग सब कुछ खरीद लिए हैं, we have bought everything. तो ऐसे ही सेंटेंसेस बना सकते हैं। सब कुछ मतलब everything. Everybody मतलब सबको ही होगा और इसे ये प्रयोग करेंगे सेंटेंस में, इनफॉर्मल सेंटेंस जहां पर हम बोलेंगे, इनफॉर्मल वे से जहां पर बात करेंगे। सब कोई हंस रहा है, Everybody is laughing. सब कोई पहाड़ पर चढ़ रहा है, Everybody is climbing on the mountain. सब कोई यहाँ आ रहा है, Everybody is coming here. सब कोई यहाँ रो रहा है, Everybody is weeping here. तो ऐसे ही सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं। Everybody मतलब सब कोई। Everywhere इसका मतलब है हर जगह। हर जगह मतलब Everywhere. जैसे तुम हर जगह गए हो, you have gone everywhere. मैं पटना में हर जगह घूमा हूँ, I have visited everywhere in Patna. वे लोग हर जगह हंसते रहते हैं, they keep, they keep on laughing everywhere. They keep on laughing everywhere. वे लोग हर जगह हंसते रहते हैं। रिया हर जगह साइन करती है, Riya has signed everywhere. Riya has signed everywhere. Riya हर जगह साइन करती है। तो ऐसे ही सेंटेंसेस आसानी से बना सकते हैं, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग जगहों पर, अलग-अलग सेंटेंस में। So guys, thanks for watching. That's all for today.